Hello class seven, तो इस वीडियो में हम लोग ncert class 7 science के चैप्टर 4 को डिस्कस करेंगे और हमारा चैप्टर है acids bases and salts, acid bases and salts. तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका एक नंबर भी इस चैप्टर से छूटने वाला नहीं है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो शुरू करते हैं हम अपना चैप्टर। तो कह रहा है in our daily life a large number of substances such as lemon, tamarind, common salt, sugar and vinegar, इन सारे सब्सटेंसेस को हम लोग अपने डेली लाइफ में, रोज़मर्रा के जीवन में यूज करते हैं। क्या आपको लगता है कि इन सारे सब्सटेंसेस का सेम टेस्ट है? या let us recall tastes of some edible substances listed in table 4.1। अब नीचे एक टेबल दिया गया है जिसमें कुछ सब्सटेंसेस दिए गए हैं और कह रहा है आपको उन टेस्ट को रिकॉल करिए, उन सब्सटेंसेस के टेस्ट्स को रिकॉल कीजिए। यहाँ पे एडिबल सब्सटेंस दिया गया है। एडिबल का मतलब ही होता है खाने योग्य सब्सटेंस। कह रहा है if you have not tested any of these substances test it now and enter the result. कह रहा है अगर उनमें से कुछ सब्सटेंस को आप टेस्ट नहीं किए हैं तो आप उनको टेस्ट कीजिए और जो रिजल्ट आपको मिलता है उसको आप लिखिए। अब उससे पहले आपको एक, अ, बॉक्स में कॉशन दिया गया है, कुछ सावधानी या प्रिकॉशन कि do not test anything unless asked to do so. अगर नहीं कहा जा रहा है किसी भी सब्सटेंस को टेस्ट करने के लिए तो आप उसको टेस्ट ना करें। मतलब जो चीज़ आप नहीं जान रहे हैं उस चीज़ों को टेस्ट नहीं करना, ये हानिकारक हो सकता है। साथ ही साथ ऐसे किसी भी अनजान चीज़ को आप ना छुएं। तो आगे हम टेबल 4.1 देखते हैं कि क्या दिया गया है। तो टेबल 4.1 में ये सब्सटेंसेस हैं, जैसे आंवला है, जूस है, ऑरेंज जूस है, कर्ड है, विनेगर है, इन सारे सब्सटेंस को शुगर है। तो ये सबसे आप वेल अवेयर हैं ये कैसे सब्सटेंस है और इनका टेस्ट क्या होता है। तो बेसिकली जो टेस्ट है वो चार प्रकार के हो सकते हैं जो यहाँ पे आगे दिया गया है। क्या हो सकता है, या तो ये सब्सटेंस सावर हो सकता है, खट्टा होगा, या तो तीता हो सकता है, या तो मीठा होगा, या सॉल्टी होगा। तो आपको उस बॉक्स में भर देना है। आगे जो हमारे सामने टॉपिक है वो है acids and bases. अब हमको एसिड्स और बेस पे फोकस करना है। तो 4.1 में जो टेबल दिया गया उसी में से कुछ सब्सटेंस को यहाँ पे ले लिया है, जैसे कर्ड को लिया है, लेमन जूस को लिया है, ऑरेंज जूस को लिया है, विनेगर को लिया है। इन सारे का सब्सटेंस का टेस्ट जो था वो सावर पाया गया, खट्टा पाया गया। अब कह रहा है दिस सब्सटेंसेस टेस्ट सावर। अब इन सब्सटेंसेस का सावर टेस्ट कैसा क्यों है, खट्टा क्यों है? बिकॉज दे कंटेन्स एसिड्स, क्योंकि इनमें एसिड पाया जाता है, तेजाब पाया जाता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि the chemical nature of these substances is acidic. तो ये जो सब्सटेंसेस हैं यहाँ पे जो उदाहरण दिए गए हैं इनका नेचर कैसा है, तो ये एसिडिक हैं। दी वर्ड एसिड जो है वो कहाँ से लिया गया है, लैटिन वर्ड से लिया गया है। बेसिकली एसिड एक इंग्लिश वर्ड है और इंग्लिश में बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं जो दूसरी भाषाओं से लिए गए हैं, जैसे लैटिन से, ग्रीक से। तो उसी प्रकार ये जो एसिड वर्ड है ये लैटिन वर्ड से लिया गया है, जिसका मतलब एसिडे होता है, जिसका हिंदी मीनिंग क्या हुआ, सावर मीन्स खट्टा।
तो this is the acids in this substances are natural acids. कह रहा है ये जो सब्सटेंस है कर्ड वगैरह ये सब तो नेचुरल चीज़ है, प्रकृति से मिलने वाला है, इसलिए इसमें नेचुरल एसिड पाए जाते हैं। मतलब यहाँ पर यह भी पता चल रहा है कि एसिड्स भी बहुत टाइप के होते हैं जो हम लोग आगे के क्लास में पढ़ेंगे। लेकिन इतना दूर पढ़ने के बाद हम ये कंक्लूड करते हैं कि एसिड को अगर हमको डिफाइन करने के लिए कहा जाए तो क्या कर सकते हैं। एसिड को अगर हम डिफाइन करें तो इसका हम दो प्रॉपर्टी यूज करेंगे। पहला कि इसका टेस्ट सावर होता है और दूसरा कोरोसिव इन नेचर होता है। कोरोसिव, कोरोसिव बताया नहीं है लेकिन हम चर्चा कर देते हैं यहाँ पे। कोरोसिव में ज्वलनशील होता है। अगर आप नींबू का रस है तो उसको दो तीन बूंद रस डायरेक्ट आप अपने मुंह में रखेंगे तो थोड़ा जलन जैसा महसूस होगा, इसी को कोरोसिव नेचर बोलते हैं। तो एसिड को हम इसी दो प्रॉपर्टी के मदद से डिफाइन करेंगे कि दो substances which are sour in taste and corrosive in nature are called acids. दो substances which are sour in taste and corrosive in nature are called acids. Example में आप क्या डाल सकते हैं, एग्जाम्पल में यही में से किसी सब्सटेंस को आप डाल दीजिए तो आपका डेफिनेशन या आंसर कंप्लीट हो गया। आगे हम देखते हैं, खैर है what about baking soda. Baking soda के बारे में आपका क्या ख्याल है? डज इट टेस्ट सावर? क्या यह खट्टा है? इफ़ नॉट, अगर नहीं तो इसका स्वाद क्या है? Since it does not taste sour it means it has no acids in it. तो बेकिंग सोडा अगर खट्टा नहीं है तो इसका मतलब है इसमें एसिड नहीं है। तो है कैसा? तो बीटर इन टेस्ट है, मीन्स कड़वा है। और इसको जब आप रब करते हैं, इसके सॉल्यूशन को जब हाथ में आप मलते हैं बिटवीन फिंगर्स, आपको सोपी फील होगा। सोपी मीन्स मुलायम फील होगा, स्लिपरी फील होगा। तो कह रहा है generally substances like these which are bitter in taste and feel soapy on touching are known as bases. तो ये बेसेस को डिफाइन कर रहा है यहाँ पर कि बेस को दो प्रॉपर्टी के आधार पर, एक स्लिपरी टच या सोपी टच और दूसरा बीटर इन टेस्ट। तो हम कह सकते हैं कि बेसेस कैसे सब्सटेंस हैं, तो दो substance which are bitter in taste and feel soapy on touching are known as bases. तो ये बेस की डेफिनेशन हो गई। आगे कह रहा है nature of such substances is said to be basic. अब जिस प्रकार वैसे सब्सटेंस जो खट्टे होते थे उनको हम लोग बेसिक कह रहे थे, उसी प्रकार वैसे सब्सटेंस जो बीटर इन टेस्ट हैं उनको हम लोग बेसिक कहेंगे। तो उनका नेचर कैसा है, तो बेसिक है। We can not test every substance, how do you find its nature. अब ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि आप हर चीज़ को मुंह में लगाते चलिए, तो फिर पता कैसे करेंगे कि सब्सटेंस जो दिया गया है वो एसिडिक है या बेसिक है। तो इसके लिए कुछ स्पेशल सब्सटेंसेस का यूज किया जाता है जिसको हम लोग इंडिकेटर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स मीन्स सूचक। ये सूचक कैसे बताते हैं कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है? तो ये इंडिकेटर्स अपना कलर चेंज करते हैं। क्या चेंज करते हैं? कलर चेंज करते हैं। और कलर चेंज करते हैं, साथ ही कह रहा है when added to a solution containing an acidic और बेसिक सब्सटेंस, मीन्स यह कलर कब चेंज करते हैं? जब आप इनको किसी भी सब्सटेंस जो आप ले रहे हैं जिसको आपको टेस्ट करना है उसके सॉल्यूशन में इसका यूज करते हैं। मीन्स यहाँ पर यह सॉल्यूशन लिखा है, डैट मीन्स वाटर मॉलिक्यूल होना जरूरी होता है, तभी आप इसका यूज कर पाएंगे, अन्यथा यह शो नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो इंडिकेटर्स आप समझ गए कि क्या होता है। A substance that tell us whether the given substance is acidic और बेसिक।
वैसे सब्सटेंस को हम लोग इंडिकेटर्स बोलते हैं, दैट मीन्स सूचक बोलते हैं। माने वैसा पदार्थ जो हमको बतलाता है कि जो दिया गया सब्सटेंस है वो एसिडिक है या बेसिक है, वैसे ही सब्सटेंस को हम लोग इंडिकेटर्स बोलते हैं। हिंदी में सूचक बोल सकते हैं आप। अब ये इंडिकेटर वर्क कैसे करते हैं, कैसे हमको बताते हैं कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है, तो कलर चेंज करके। यहाँ ध्यान ये देना है कि इंडिकेटर भी दो टाइप के होते हैं। एक इंडिकेटर नेचुरल होता है, नेचुरल मीन्स प्राकृतिक, जो प्रकृति से प्राप्त होता है, और दूसरा होता है सिंथेटिक। सिंथेटिक वैसे इंडिकेटर को बोलते हैं जो लैब में तैयार किया जाता है। कहाँ तैयार किया जाता है? लैब में। ओके, तो हमको सिंथेटिक पे उतना फोकस नहीं करना है, हम नेचुरल पे फोकस करना है अभी। तो नेचुरल में क्या रहा है, उदाहरण क्या दिया है, टर्मरिक होता है नेचुरल इंडिकेटर, लिटमस होता है, चाइना रोज होता है, और ये सब कुछ नेचुरल इंडिकेटर्स हैं। आपको ये लिस्ट बना लेना है एक नेचुरल इंडिकेटर, और एसिड में उसका कलर क्या होगा, बेस में उसका कलर क्या होगा, और न्यूट्रल रहने पे क्या होगा। यहाँ पर एक न्यूट्रल भी शब्द आया जिसको हम लोग आगे देखेंगे। तो आप बस एक लिस्ट तैयार कर लीजिएगा, एग्जामिनेशन में आना है। आगे हमको यहाँ पर उदाहरण दिया है कुछ एसिड का, वैसे सब्सटेंस जिनमें एसिड पाए जाते हैं, कौन से एसिड पाए जाते हैं उसका लिस्ट दिया गया है। तो ये है नेम ऑफ एसिड और ये है सब्सटेंस। तो विनेगर में कौन सा एसिड है, एसिटिक। एंड टेस्टिंग मीन्स जब चींटी काटता है तो कैसा एसिड आप में एक ये करता है, डालता है, इंजेक्ट करता है, तो फॉर्मिक एसिड। जो भी साइट्रस फ्रूट हैं जैसे ऑरेंज लेमन है, इसमें कैसे एसिड पाए जाते हैं, साइट्रिक एसिड। कर्ड में कैसा एसिड पाया जाता है, लैक्टिक एसिड। स्पिनच जो पालक है उसमें ऑक्जेलिक, आंवला साइट्रस फ्रूट में एस्कॉर्बिक एसिड। वहीं टेमरिन ग्रेप्स वगैरह में आप देखेंगे तो टर्टरिक एसिड पाए जाते हैं। तो ये सम एसिड्स हैं, इसका नाम आप याद रख लेंगे, एग्जाम्पल में बोल सकते हैं। कोई पूछेगा कि चार एसिड का नाम बताओ तो acetic acid, formic acid, citric acid, lactic acid या बोल सकते हैं। वहीं पर कह रहा है कि कुछ ऐसे बेस दिए गए हैं जो इन सब्सटेंस में पाए जाते हैं। तो क्या है पहला, लाइम वाटर, इसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पाया जाता है। विंडो क्लीनर, इसमें एमोनियम हाइड्रोक्साइड पाया जाता है। सोप में सोडियम हाइड्रोक्साइड या potassium hydroxide. Milk of magnesia में मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो एक चीज़ कॉमन है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सारे बेसिस में हाइड्रोक्साइड लगा हुआ है, सारे बेसिस में हाइड्रोक्साइड लगा हुआ है। तो ये बेस का पहचान है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे हम लोग देख रहे हैं कि इंडिकेटर्स के बारे में वन बाई वन हमको बताया है। 4.2 में नेचुरल इंडिकेटर के बारे में बताया है।